दोस्तों, केंद्र की Modi सरकार ने आप सभी को एक बहुत अच्छा तोहफा देने का प्लान किया है। आपके सामने जो आर्टिकल है वो जी न्यूज़ का है। इसमें बताया गया है MBBS College, MBBS के लिए नहीं जाना होगा विदेश, देश भर में खुलेंगे 112 कॉलेज, बढ़ेंगी हज़ारों सीटें। जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, इसलिए आप सभी इस वीडियो को एंड तक देखें। इसमें बताएंगे आपको कि आखिर क्या कहा केंद्र सरकार ने। केंद्र सरकार बहुत ही जल्द MBBS के सैकड़ों कॉलेज खोलने जा रही है, जिसके तहत सरकारी कॉलेजों में हज़ारों संख्या बढ़ेंगी, MBBS की सीटें बढ़ेंगी। अब बच्चों को पढ़ाई करने के लिए विदेश नहीं जाना होगा। आपको बता दें कि हर साल लगभग 2500 से अधिक बच्चे ऐसे हैं जो विदेश जाते हैं MBBS करने के लिए। और भी बहुत सारे मसले हैं, बट केंद्र सरकार ने ये नया निर्णय लिया है जिसमें अब देश के अलग-अलग राज्यों में जो है 112 न्यू MBBS College ओपन किए जाएंगे। सवाल ये आता है कि आखिर ये कॉलेज कहाँ खुलेंगे, क्या क्राइटेरिया है। तो आप बता दें कि जहाँ की आबादी, मतलब जिस भी ज़िले की आबादी 10 लाख या उससे ज़्यादा है, तो उस ज़िले के हॉस्पिटल को जो है डेवलप करके वहाँ पर उसको एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बना दिया जाएगा। इसके तहत जो है केंद्र सरकार पूरे मसले पे जो है प्लानिंग कर रही है और जल्दी ही ये कॉलेज बनना स्टार्ट हो जाएंगे। सवाल अब ये आता है कि ये कॉलेज कब तक बनेंगे, कब तक कंप्लीट होंगे, किन बच्चों को फ़ायदा होगा। आप बता दें क्योंकि अभी सरकार प्लान कर रही है तो संभवतः ये जो कॉलेज है वो 2025, 2025 तक जो है ओपन हो सकते हैं, या मे बी एक साल और लग सकता है। हो सकता है कि जो कॉलेज हैं वो एक एक बनते रहें और उसके बाद जो है इसमें सीटें बढ़ती रहें, एक साथ न बने। लेकिन क्योंकि केंद्र सरकार की ये पॉलिसी है तो जो बच्चे अभी नाइन्थ में हैं, टेंथ में हैं, ये जब ट्वेल्थ क्वालिफाई कर कर नीट एग्ज़ाम देंगे तब इनको आसानी होगी MBBS करने के लिए। तो जो बच्चे अभी टेंथ में हैं, फर्स्ट ईयर में हैं या नाइन्थ में हैं, आप सभी आज से ही पढ़ना स्टार्ट कर दें, स्मार्ट वर्क करते रहें, पढ़ते रहें, ताकि आपका सिलेक्शन फर्स्ट अटैम्प्ट में हो जाए। तो इस गुड न्यूज़ में इतना ही। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।